अगर आप भी ऐसे Business की तलाश में हैं, ब्रांडेड कंपनी हो, बना बनाया उनका Business हो और आप उसकी डीलरशिप ले लें, यानी कि आप कोई डीलरशिप का Business करने की प्लानिंग कर रहे हैं, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, काफ़ी सारी डीलरशिप्स हैं, कंफ्यूज है कि कौन सी डीलरशिप ली जाए, कौन सी कंपनी की ली जाए, कौन से सेक्टर में ली जाए, तो देखिए आज आपके ये सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। आपके लिए लेके आए हैं बिग डीलरशिप कंपनीज, सारी जो है अलग अलग सेक्टर्स की है। अलग अलग सेक्टर्स के लिए इसलिए लेके आए हैं कि हर किसी का नेचर अलग होता है और उन सेक्टर की जो टॉप कंपनीज है वो आज आज आपको सारी बताई जाएंगी, किस तरह से वो ले सकते हैं, कितनी तरह से उनमें Business कर सकते हैं। और इनमें देखिए ये भी खासियत है कि आप जो है लो इन्वेस्टमेंट में ये Business कर पाएंगे। तो आज आपके अगर डीलरशिप का Business करना चाहते हैं तो आप कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। सबसे पहले आप पूरा वीडियो देखिए, सारी तरह की जितनी भी डीलरशिप कंपनीज की आपको बताई जाती है वो अच्छी तरह से देखिए और फिर जो भी आपके माइंड पे क्लिक करता है, जो भी सेक्टर या जो भी कंपनी, फिर आप उसकी तरफ जाइए। तो पूरा वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए ताकि आपको मिल सके Right information. देखिए एक छोटी सी बात समझ लीजिए, Business अगर आप करना चाहते हैं, मेन दो ही ऑप्शंस होते हैं, एक आप सेल्फ मेड यानी कि खुद का Business स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर सेकंड होता है जो बना बनाया Business है उसके साथ जाके उस कंपनी के साथ Business कर सकते हैं। डीलरशिप की यही डेफिनेशंस हैं कि आप ब्रांडेड कंपनी के साथ जुड़ जाइए, कंपनी के डीलरशिप ले लीजिए और उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करके उसके प्रोडक्ट को मार्केट में जो है आप सेल कर सकते हैं। इसमें देखिए बेनिफिट्स यही होता है, खुद का Business अगर आप स्टार्ट करते हैं तो उसमें आपको पहले ब्रांड बनाना है, मार्केटिंग करनी है, यानी कि हार्ड वर्क वगैरह काफ़ी रहता है और रिस्क भी रहता है। मगर डीलरशिप के थ्रू अगर आप जाते हैं, किसी भी ब्रांड के साथ जाते हैं, उसमें देखिए ये तो श्योर है कंपनी का ब्रांड है, बना बनाया ब्रांड है, लोग उसको जानते हैं और जितने भी कस्टमर्स हैं वो आपको ढूंढते हुए आपके जहाँ जिस भी एरिया में आप डीलरशिप कंपनी के लेते हैं आपके पास आ जाते हैं। मगर यही कन्फ्यूज़न होती है कि कौन से सेक्टर में जाएं, कौन सी कंपनी की डीलरशिप ले, तो वही डाउट्स जो है आज आपके क्लियर किए जाएंगे। तो चैनल के साथ भी ज़रूर जुड़िए अगर आप Business करना चाहते हैं, ताकि हर रोज़ आपको ऐसे अपडेट मिल सकें। तो देखिए सबसे पहले डीलरशिप और पहले सेक्टर की तरफ चलते हैं। सबसे पहला सेक्टर जो है हमने जो है फुटवियर इंडस्ट्री का लिया है। फुटवियर इंडस्ट्री में आपको पता है काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं, मगर जिस भी ब्रांड को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया उसका देखिए प्लस एडवांटेज ये है कि उसमें कंपनी पूरा माल आपको देती है, आपको सिर्फ अपना शोरूम जो है रिनोवेट करना है, उसमें जितना भी माल होगा, जितने भी प्रोडक्ट्स आएंगे कंपनी के आएंगे। और इस कंपनी की ये भी बेनिफिट्स है कि एक प्रोडक्ट नहीं है, काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं। तो देखिए हम आज बात कर रहे हैं सबसे पहले जो है डीलरशिप वो है रिलैक्सो कंपनी की। रिलैक्सो कंपनी एक तो देखिए सबसे बड़ा ब्रांड है, सारे आप उसको जानते हैं। और इसके अकेला रिलैक्सो ही नहीं है, और भी है। रिलैक्सो अगर आप इसका ब्रांड देखते हैं तो सलमान खान जो है इसके ब्रांड एम्बेसडर है। सेकंड जो है लाइट भी इसका ब्रांड है और उसी के साथ स्पार्क्स भी आपने नाम सुना होगा जो अक्षय कुमार जिसके ब्रांड एम्बेसडर है। तो ये सारे एक ही ब्रांड है। रिलैक्सो कंपनी के साथ आप जुड़ के एक अच्छा Business कर सकते हैं। इसमें भी अलग अलग मॉडल्स हैं, ऑप्शन इसमें काफ़ी दिए जाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपको अगर इस इंडस्ट्री में अगर आते हैं तो इसमें आपको जो है प्रॉफिट मार्जिन जो रखा गया है वो दूसरी कंपनी से ज़्यादा रखा गया है। तो देखिए, अगर आप डीलरशिप लेना चाहते हो तो आप रिलैक्सो के साथ जा सकते हैं, मगर उससे पहले आपके पास इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, वो सारी डिटेल हम बाद में डिस्कस करेंगे। सेकंड, हमने जो है इस इंडस्ट्री में डीलरशिप का Business जो लिया है, टाइल्स इंडस्ट्री से लिया है। टाइल्स आपको पता है कि हर जगह लगती है। अगर टाइल्स में देखेंगे ज़्यादा कंपनीज नहीं है, लोकल कंपनीज भी है, मगर टाइल्स में अगर आप देखेंगे सबसे बड़ी कंपनी आज के टाइम में सुमानी टाइल्स है, उसकी डीलरशिप ले सकते हैं। ये हमने इसलिए यहाँ पर सिलेक्ट किया कि इसमें छः से सात मॉडल्स हैं, यानी कि आप बिल्कुल लो इन्वेस्टमेंट में या ना के बराबर पैसा लगा के भी ये Business कर सकते हैं। सिटी वाइज इन्होंने अलग अलग मॉडल्स बना रखे हैं और इसके भी अगर आप देखेंगे काफ़ी बड़ा ब्रांड है और जो है सलमान खान इसके ब्रांड एम्बेसडर है। और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट देखेंगे सुमानी में आपको काफ़ी वेराइटीज़ ऑफ प्रोडक्ट मिल जाएंगे और डिमांड हर जगह है, सब कस्टमर इनको जानते हैं। और इस सेक्टर की भी देखिए दिनों दिन काफ़ी ग्रोथ हो रहा है, तो आप सोमानी के साथ भी जुड़ सकते हैं। कौन कौन से मॉडल्स है, क्या है, इन्वेस्टमेंट कितना जाता है, उसके बारे में हम जो है डिस्कस करेंगे। और अब जिस सेक्टर की बात करने वाले हैं देखिए उसमें जो है काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है, डिमांड काफ़ी है, गवर्नमेंट भी उसमें सपोर्ट कर रही है और हर जगह जो है वो प्रोडक्ट यूज़ होता है। तो नेक्स्ट डीलरशिप की हम बात कर रहे हैं वो है गाड़ियों से रिलेटेड। गाड़ियों में जो भी पार्ट्स होते हैं अगर देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट जो है, चाहे टू व्हीलर आपके पास हो, फोर व्हीलर हो, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होती है बैटरी। तो देखिए बैटरी का ही हमने जो है यहाँ पे डीलरशिप लिया है। इसी के साथ गवर्नमेंट भी प्रमोट कर रही है, चाहे इलेक्ट्रिकल आप गाड़ी लेके आएंगे उसमें भी वो लगेगी, पेट्रोल या डीजल है तो उसमें भी वो लगेगी। और इसी के साथ घर में भी सोलर को देखिए कितना ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, तो उसकी भी देखिए आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा डिमांड होगी। हर घर में जो है बैटरी की रिक्वायरमेंट्स है। तो देखिए गाड़ी हो, बाइक हो या घर हो, हर जगह जो है इसकी डिमांड बढ़ने वाली है। तो आप इस सेक्टर में भी आ सकते हैं। और इसमें अगर देखेंगे सबसे बड़ी कंपनी जो है अक्साइड कंपनी है, अक्साइड कंपनी में आप जा सकते हैं। इसका जो है आप स्पेशल एक एक्सक्लूसिव शोरूम भी ओपन कर सकते हैं या फिर जो है डायरेक्ट आप इसकी डीलरशिप भी ले सकते हैं। कंपनी का यही है कि आपसे कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट वगैरह नहीं लेती, मगर देखिए इसका जो है Business करने के लिए पहले पूरी डिटेल आपके पास होनी चाहिए, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेक्टर है वो भी जो है ऑटोमोबाइल से रिलेटेड है। देखिए जितनी भी गाड़ियां हैं, चाहे टू व्हीलर है, फोर व्हीलर में है, उसमें अगर दूसरा चीज़ आप देखेंगे टायर, टायर सबसे ज़्यादा लगते हैं। और टायर की देखिए इंडस्ट्री भी काफ़ी बड़ी है, काफ़ी सारी कंपनीज़ हैं। मगर अगर टायर इंडस्ट्री में अगर आप आना चाहते हैं तो सबसे बड़ा ब्रांड है आज के टाइम में M R F, Indian company है, मद्रास रबड़ फैक्ट्री इसका फुल फॉर्म है। और ब्रांड एम्बेसडर भी जो है इसका सचिन तेंदुलकर है। तो देखिए आप देख सकते हैं हर कोई जो है इस ब्रांड को जानता है। और इस कंपनी में भी जो आप जो है इसका डीलरशिप लेके इसका Business कर सकते हैं। इसका भी आप जो है एक्सक्लूसिव शोरूम ओपन कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट इसकी डीलरशिप ले सकते हैं। किस तरह से ले सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट Business जो हमने है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से लिया है। कंस्ट्रक्शन देखिए हर जगह दिनों दिन बढ़ता जा रहा है, तो उसमें कंस्ट्रक्शन में जितने भी मटेरियल्स होते हैं उनका यूज़ होता है। तो अलग अलग कंपनीज़ की आपको जो है इसमें डीलरशिप नहीं लेनी। आपने जो है इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ जो होता है सीमेंट का होता है, तो सीमेंट की कंपनी के साथ आप जुड़ सकते हैं। और सीमेंट की कंपनी में अगर आप देखेंगे सबसे ऊपर आज के टाइम में जो है अल्ट्राटेक है। अल्ट्राटेक सीमेंट भी है और उसी के साथ जितने भी बाकी के बिल्डिंग मटेरियल है वो भी आपको इसमें मिल जाते हैं। तो सीमेंट के साथ साथ बाकी के मटेरियल का भी आप काम कर सकते हैं। तो अल्ट्राटेक की आप डीलरशिप लेके आप इसका Business स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बारे में भी आपके पास पहले पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, वो आपको बताया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट सेक्टर की। नेक्स्ट सेक्टर जो है इलेक्ट्रॉनिक की इंडस्ट्री से लिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में आपको पता है कि जितने भी प्रोडक्ट्स हैं काफ़ी उनकी डिमांड है। घर पे आप देखेंगे TV, fridge, AC, washing machine, इन सभी की काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है। तो इनमें भी देखिए काफ़ी सारी कंपनीज़ है, मगर सबसे आज के टाइम में ऊपर ब्रांड देखेंगे एलजी है। एलजी का आप शोरूम खोल सकते हो। इसकी एडवांटेज आपको ये मिलती है कि आप इसका शोरूम का Business भी कर सकते हो और छोटे लेवल पे अगर आप इसकी शॉप ओपन करना चाहते हैं मार्केट में तो वो भी कर सकते हो। यानी कि अलग अलग तरह के मॉडल्स ये ऑफर करता है। मगर इसकी भी डीलरशिप लेने के लिए आपके पास पहले पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, वो सारी डिटेल आपको बताई जाएगी। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स में ही अगर आप बड़े प्रोडक्ट है तो एलजी के साथ जा सकते हैं। और भी काफ़ी देखिए छोटे प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे कि फ़ैन है, एलईडीज़ है, होम अप्लाइंसेज है। तो इनमें अगर आप देखेंगे छोटे लेवल पे या छोटे प्रोडक्ट के साथ आप Business करना चाहते हैं तो क्रॉम्पटन कंपनी है, क्रॉम्पटन के साथ आप जा सकते हैं। उसकी भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। सारे तरह के प्रोडक्ट्स उसमें आपको देखने को मिल जाते हैं और उसमें भी अलग अलग तरह के मॉडल्स वो ऑफर करता है। तो इस डीलरशिप के बारे में भी आप सोच सकते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट जो सेक्टर लिया गया है वो जो है बाइक इंडस्ट्री से लिया गया है। बाइक इंडस्ट्री में मैं आपको जो है डायरेक्ट हीरो या फिर इनफील्ड या बड़ी कंपनीज है, इनकी डायरेक्ट जो है डीलरशिप के लिए नहीं बोल रहा, उसमें ज़्यादा एक्सपेंस जाता है, उसमें भी आप जा सकते हैं। मगर हमने जो आज Business लिया है वो है हीरो का इलेक्ट्रिकल का। इलेक्ट्रिकल में देखिए काफ़ी सारी कंपनीज़ हैं, काफ़ी लोकल कंपनीज़ भी है। तो हीरो इलेक्ट्रिकल के बारे में अगर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो रहा है इस कंपनी में। सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना, छोटे लेवल पे भी आप Business कर सकते हैं। यानी कि अगर आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते तो थोड़ी इन्वेस्टमेंट करके भी आप इस कंपनी के साथ जुड़ सकते हैं। तो हीरो इलेक्ट्रिकल की किस तरह से आप डीलरशिप ले सकते हैं उसके बारे में पूरा जो है हम डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट सेक्टर की बात कर लेते हैं। देखिए नेक्स्ट सेक्टर हमने जो है एफएमसीजी का लिया है। तो एफएमसीजी में अगर आप देखेंगे सबसे बड़ी कंपनी के साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप जो है हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ जुड़ सकते हैं। मगर देखिए इसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा जाता है, बड़े लेवल पे आपको काम करना है। हिंदुस्तान यूनिलीवर जो कंपनी है वो इंडिया की नहीं वर्ल्ड की नंबर वन है। तो इस कंपनी के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। मगर इससे भी ज़्यादा देखिए अगर आप देखेंगे आज के टाइम में, मैं आपको एफएमसीजी में आप जाएंगे तो बालाजी वेपर्स की कंपनी जो है काफ़ी ग्रोथ कर रही है, उसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं, चिप्स में ही हैं, कंपटीशन भी काफ़ी दे रही है और उसकी आपको जो है डीलरशिप भी इजीली मिल जाती है। तो उसके बारे में भी आप सोच सकते हैं।
कैसे वो ले सकते हैं, क्या है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। उसके बाद देखिए एफएमसीजी में ही जुड़ी हुई दो कंपनीज और हैं, सभी ने उसका नाम सुना होगा। फर्स्ट जो है कोका कोला कंपनी है, काफ़ी सारे इसके कोल्ड ड्रिंक्स है, प्रोडक्ट्स है। और इसी के साथ सेकंड जो है पेप्सिको है। पेप्सिको के भी देखिए काफ़ी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स है, सेम प्रोडक्ट्स है जो भी कोका कोला के है। तो इन दोनों कंपनीज ये भी एफएमसीजी में आती है, काफ़ी बड़ी कंपनीज हैं, इनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। देखिए इनका जो है सिटी का और रूरल एरिया दोनों का आप डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग ले सकते हैं, इन्वेस्टमेंट भी उसके बेस पे जाता है। तो इन कंपनीज़ के बारे में भी आप सोच सकते हैं। तो देखिए इतनी सारी कंपनीज आज जो है हमने डिस्कस की है, इसकी आप डीलरशिप लेके इनके साथ Business कर सकते हैं। अब मेन क्वेश्चन ये आता है कि इतनी सारी कंपनीज है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, किस तरह से आप जो इसकी डीलरशिप ले सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल के साथ जुड़े हुए होंगे तो हंड्रेड परसेंट आपने इनमें से कुछ ना कुछ वीडियोज़ देखे होंगे। अगर आप नए इस वीडियो पे आए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, तो बस आपको यही करना है, जितने भी ये डीलरशिप्स के Business आज आपको बताए गए हैं, जितनी भी कंपनीज आपको बताई गई है, उनके बारे में ए टू जेड आपको डिटेल चाहिए। एक एक चीज़ आप अगर आप जानना चाहते हैं और उसका Business करना चाहते हैं, यानी कि कितना इन्वेस्टमेंट होगा, अप्लाई कैसे करना है, क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, कितनी तरह से Business कर सकते हैं, कौन कौन से मॉडल्स हैं, तो उसके लिए सिर्फ आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। सारी जितने भी डीलरशिप्स आपको बताई गई है उन पे सभी के पे जो है वीडियोस बनाए जा चुके हैं, उनके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। एक एक करके या जो भी आपको ठीक लगे, जो भी डीलरशिप आपको पसंद आया हो, उसका आप जाके वीडियो देखिए और फिर आप उस कंपनी के साथ जुड़ जाइए। कोई भी अगर आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और कोई ऐसा Business करना चाहते हैं जिसकी डिटेल आपको नहीं मिल पा रही है, उसको भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Take care, bye bye.